नमस्कार, मैं विपुल सिंह स्वागत करता हूं आप सभी स्टूडेंट्स का हमारे इस यूट्यूब चैनल study capital पर। CUET PG 2024 के लिए Correction Window ओपन हो चुका है, यानी CUET PG के एप्लीकेशन फॉर्म में अगर आपसे कोई भी गलती हुई है तो आप उसको करेक्ट कर सकते हैं। Step by step उसका प्रोसेस क्या होगा, यानी जिस तरीके से हमने फॉर्म भरा था उसी तरीके से करेक्शन करने का Step by Step Process क्या होगा, आज के इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। यानी अगर आप आज के इस वीडियो को फॉलो करेंगे, इस वीडियो को कंप्लीट देखेंगे तो आपको करेक्शन करने में कोई भी समस्या नहीं आएगी, चाहे आपके फॉर्म में जो भी गलती हुई हो उसको आप करेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा और साथ में अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, study capital का कोई पहला वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको CUET PG की हर एक अपडेट, सूचना और जानकारी समय पर और सही जानकारी प्रोवाइड कराई जाती है। यानी आपके एडमिशन तक हम आपको लगातार करेक्ट इंफॉर्मेशन पहुंचाते रहेंगे। उसके लिए आपको सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर लेना है। अपने फॉर्म को करेक्ट करने के लिए क्या स्टेप है उस पर मैं आगे बढ़ूं उससे पहले एक दो और जरूरी बातें study capital से संबंधित पहले ही बता के आपको कंप्लीट कर देता हूं। CUET PG Study Capital हमारा दूसरा चैनल है जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा। इस वीडियो को देखने के बाद उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम कुछ अपडेट अपने इस प्राइमरी चैनल पर, कुछ अपडेट अपने सेकेंडरी चैनल पर आपको देते हैं। दूसरी बात, अगर आपको प्रैक्टिस के लिए मॉक टेस्ट ज्वाइन करना है, क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है, तैयारी के लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है, तो study capital के ऑफिशियल एंड्रॉइड ऐप को आप डाउनलोड करें। कहां से? तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा। और हमारे व्हाट्सएप का जो हेल्पलाइन नंबर है वो है 9336257345। यहां पर आप हमें मैसेज कर लीजिए, सर मेरा ये नाम है, मैं इस कोर्स की तैयारी कर रहा हूं, इसके लिए मुझे गाइडेंस चाहिए, तो हमारी टीम आपके साथ कनेक्ट रहेगी हमेशा आपके एडमिशन तक। तो सीधा चलते हैं CUET PG की official website, that is CUET P G C U E T dot Samarth dot A C dot in. इस वेबसाइट पर हम विजिट करते हैं। जाओ, इस वेबसाइट पर हम विजिट करते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे सामने ये वेबसाइट है और इस वेबसाइट पर ये नोटिस जो है 10 तारीख को यानी कल की आई थी और कल ही हमने अपडेट कर दिया था कि नोटिस में क्या लिखा जा रहा है। नोटिस में आपको बताया गया था कि 11 से 13 फरवरी तक आप करेक्शन कर सकते हैं, साथ में किन किन पॉइंट्स पर आप करेक्शन कर सकते हैं ये भी इस, इस नोटिस में साफ साफ बताया गया था, जिसको मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में आपको बहुत ही अच्छे ढंग से एक्सप्लेन कर दिया है। तो अब बात करते हैं कि किस तरीके से आपको करेक्शन करना है, करेक्शन का स्टेप क्या है, करेक्शन का प्रोसेस क्या है, जरा ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आपको यहां पर साइन इन करना होगा। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको वेबसाइट पर साइन इन करना होगा। यहां पर साइन इन पर क्लिक करिएगा। साइन इन पर क्लिक करने के बाद आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना होगा। मैं एक एप्लीकेशन नंबर डालता हूं। चलिए यहां पर मैं एप्लीकेशन नंबर डालता हूं। जो एप्लीकेशन नंबर आपका आपको मिला था एनटीए के द्वारा वही एप्लीकेशन नंबर, साथ में जो पासवर्ड आपने सेट किया था वो पासवर्ड आपको डालना है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब इतना हो गया, हमने अपने पोर्टल को लॉगिन कर लिया। हमारा पोर्टल क्या हुआ, लॉगिन हो चुका है। आप देख रहे हैं एप्लीकेशन नंबर दिखने लगा, एप्लीकेंट का नाम दिखने लगा, सब कुछ दिखने लगा, यानी हमारा पोर्टल लॉगिन हो गया। अब देखिए करेक्शन में जरूरी सूचना यह है कि अगर आप एक बार करेक्शन करके सबमिट कर देते हैं तो सबमिट करने के बाद आपको दोबारा उसमें करेक्शन करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, इसलिए बहुत ही ध्यान से आपको करेक्शन करना होगा। यहाँ पर मैं एक पेन ओपन कर लेता हूं जिससे कि आपको समझाना थोड़ा सा और भी आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर जैसे ही हम नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको देखने को मिलेगा जो पहले देखने को नहीं मिल रहा था, correction in the application form for the CUET PG examination. तो इसको क्या करना होगा, हमें क्लिक कर देना होगा। इस पर आप क्लिक करिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, सबसे पहला जो आपका, जैसा कि नोटिस में बताया गया था, जिस तरीके से आपको करेक्शन करना है, ये सबसे पहला स्टेप में अगर आपको कुछ भी करेक्शन करना है तो इसमें से कोई एक फील्ड आप चेंज कर सकते हैं। या तो अपना अपना नाम चेंज कर लीजिए, father's name, mother's name, photograph या फिर सिग्नेचर। कैसे चेंज होगा मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ क्लिक टू अपडेट पर क्लिक करिए। अब उसके बाद आपसे देखिए आपका ये सारी चीजें आपको यहाँ पे शो करेंगे। अब इसमें से कोई एक चीज आपको चेंज करना है, एक चीज चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर फील्ड पर क्लिक करिए कि क्या चेंज करना चाहते हैं। जो भी चेंज करना चाहते हैं या नाम लिख के रिव्यू पर डालिए, फोटोग्राफ चेंज करना चाहते हैं फोटोग्राफ नया डालिए, आगे बढ़ाइए। लेकिन इन पांचों में से सिर्फ एक चीज चेंज कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा पहला स्टेप। जिनको इस पहले स्टेप में कुछ चेंज करना है चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमारे क्वालिफिकेशन डिटेल को चेंज करने के लिए आ रहा है, इसमें आप सारे फील्ड्स को चेंज कर सकते हैं। क्लिक टू अपडेट पर क्लिक करिए, ठीक। यहाँ पर देखिए आपने क्वालिफिकेशन डिटेल जो भी डाला हुआ है, इसमें जो भी आप आगे जो है करेक्शन अभी दिखा रहा हूं आपको आगे मैं, इसमें जो भी आप करेक्शन करना चाहते हैं, यहाँ पर रोल नंबर चेंज करना चाहते हैं, जगह का नाम चेंज कर करना चाहते हैं, कुछ भी एक्स वाई जेड जो भी चेंज करना चाहते हैं चेंज करिए और सेव बटन पर क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट स्टेप मैं आपको दिखाता हूं। ये हो गया हमारा दूसरा स्टेप, जिनको दूसरे में चेंज करना हो ठीक है। अब देखिए एग्जाम सिटी सेंटर अगर आपको चेंज करना है तो एग्जाम सिटी सेंटर में आपको ये चीज ध्यान होना चाहिए कि आप स्टेट नहीं बदल सकते। आपने जो जो स्टेट चूज कर लिया है, जो स्टेट चूज किया वही स्टेट रहेगा, उसमें शहर बदल सकते हैं, उसमें डिस्ट्रिक्ट बदल सकते हैं। दिखाता हूं कैसे। जैसे यहाँ पे क्लिक टू अपडेट पे मैंने क्लिक किया, अब आपको देखने को मिलेगा इन्होंने इन्होंने उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लिया है, ठीक। अब इनका जो रेंज है ये दिल्ली, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, अब ये यहीं तक चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा अब ये चेंज नहीं कर सकते। बाकी इसमें देखिए शहर अगर आपको बदलना है तो शहर ये आप चेंज कर सकते हैं, ठीक, शहर आराम से चेंज कर सकते हैं। बाकी आप जो है इसमें क्या कहते हैं स्टेट अपना चेंज नहीं कर सकते। यहां तक तो हो गया हमारा सिटी सेंटर तक, ठीक, एग्जामिनेशन सिटी तक। अभी आप लोगों के दिमाग में सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन पेपर को ऐड करने और चेंज करने का ऑप्शन आ रहा होगा उस पर मैं डिस्कस करने जा रहा हूं। चौथा भी देख लेते हैं जिसमें आपको date of birth, gender, category, इसमें से अगर आपको अपने पर्सनल डिटेल में चेंज करना है तो आप चेंज कर सकते हैं, आपके पास ऑप्शन खुला है। देखिए डेट ऑफ बर्थ यहाँ चेंज कर सकते हैं, जेंडर अपना चेंज कर सकते हैं, कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, ठीक, और सब कैटेगरी यानी पीडब्ल्यूबीडी वगैरह है तो भी चेंज आप कर सकते हैं। चलिए ये हो गया जो बेसिक डिटेल्स थी उसको चेंज करने के लिए। अब आ जाते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट पॉइंट पर जिसमें है candidate can update the subject and test papers. अब देखिए अगर आपको ये लगता है कि सर मैंने और भी टेस्ट पेपर बढ़ाना है, कैसे बढ़ाना है तो मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ क्लिक टू अपडेट पर क्लिक करिएगा और क्लिक टू अपडेट पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपने सिर्फ इन्होंने एक सब्जेक्ट किया हुआ है, C O Q P eighteen physical education का इन्होंने सेलेक्ट किया हुआ है। अब हम इसमें क्या करेंगे, और इन्होंने देखिए यूनिवर्सिटीज वगैरह तमाम सेट कर लिया है, तो अगर इनको ये चेंज करना है तो अपडेट पर क्लिक करेंगे, ठीक। अपडेट पर क्लिक करने के बाद इनके सामने ये ऑप्शन खुल गया और अब ये चाहते हैं टेस्ट पेपर ऐड करना तो टेस्ट पेपर ऐड कर सकते हैं। और जैसे ही टेस्ट पेपर्स की संख्या ये बढ़ाएंगे तो इनका अगर, अगर फीस दो पेपर, दो टेस्ट पेपर का तो फीस एक ही है, तीसरे चौथे में जैसे ही जाएंगे इनकी फीस जो है ज्यादा हो जाएगी। और जब रिव्यू होगा तो आपको क्या होगा कि नेक्स्ट जो है पेमेंट भी करना होगा, जो एक्स्ट्रा पेमेंट लगेगी। और वापस आता हूं, और वापस आता हूं, लास्ट पॉइंट आपका भी बचा हुआ था, लास्ट पॉइंट भी मैं आपको समझा देता हूं। लास्ट पॉइंट देखिए क्या है, ऐड यूनिवर्सिटी या प्रोग्राम का है। यहाँ पर भी क्लिक टू ऐड पर क्लिक करिए और ये तो पहले से ही ओपन आपका चल रहा है, पहले से ही आपका ओपन चल रहा है। यहाँ ऐड यूनिवर्सिटी प्रोग्राम पर क्लिक करिए और यहाँ पर फटाफट से जितना भी आपने प्रोग्राम यूनिवर्सिटी सेलेक्ट किया है तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे और यूनिवर्सिटी जो है ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे यूनिवर्सिटी का नाम लिखिए, यहाँ पर सेलेक्ट प्रोग्राम नेम लिखा, ऐड किया। जैसे मान लीजिए मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया यहाँ पे, चलो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का ही दिखा देता हूँ, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, ठीक। अब इन्हें, इन्होंने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में जो है हिंदी का ऐड करना है, चलिए यहाँ लगाया और ऐड कर दिया, ठीक। इस तरीके से आप इसको ऐड कर सकते हैं। इसी तरीके से चूंकि इन्होंने पहले ही उसको ऐड किया हुआ है इस वजह से इसमें ऐड नहीं हो सकता दोबारा, तो मैं आपको ये चीज बता रहा हूँ। तो और उसके बाद यहाँ से अपना जो लिस्ट है वो आप चेक कर सकते हैं। तो ये किस तरीके से आपको CUET PG के Correction Window को यूज करना था, किस तरीके से इसमें आपको चीजें अपडेट करनी थी, वो सारी चीजें मैंने आपको अमूमन बता दी हैं। करेक्शन पर जाना था और जो जो चीजें जिस तरीके से चेंज करनी थी उस तरीके से आपको चेंज करने जाता। यानी ऐसा नहीं है कि एक बार एक को चेंज किया तो फिर लगातार फाइनल सबमिट करते हुए लेकर के जाना है। आप एक एक स्टेप, पांचों छह जो स्टेप है उसमें से जो भी चेंज करना चाहते हैं वो चेंज करिए, फिर अपने फाइनल सबमिट को क्लिक करिए और आपका जो ये Correction Window है, जो आपको करेक्ट करेक्शन करना है वो आपका काम कंप्लीट हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा, क्योंकि मैंने प्रयास किया है कि आपको Correction Window में Step by Step क्या प्रोसेस फॉलो करना है वो आपको बता सकूं। तो वीडियो कैसा रहा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि अगर आप सभी के लिए वीडियोस हेल्पफुल रहते हैं तो अगर आप कमेंट बॉक्स में बताते हैं तो हमें अच्छा लगता है। साथ में वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ताकि सभी तक ये अपडेट पहुंच जाए कि Correction Window खुल चुका है। और दूसरी बात कि करेक्शन करना कैसे, Step by Step Process भी विपुल सर ने बता दिया है। साथ में दोनों चैनल सब्सक्राइब करिएगा, जो जिस चैनल पर वीडियो देख रहे हैं और दूसरा हमारा जो चैनल है उस पर भी, क्योंकि दोनों पर अपडेट्स आती हैं। साथ में मॉक टेस्ट ज्वाइन करना है, क्रैश कोर्स के साथ तैयारी करना है, बहुत ही बेस्ट और बहुत ही कम प्राइस में आपको ये सारी चीजें मिल रही हैं। study capital का एंड्रॉइड ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, सर्च करिए study capital, वहां पर आपको मिल जाएगा, या फिर उसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। हमारे व्हाट्सएप का नंबर सभी लोग जरूर नोट कर लें, सेव कर लें मोबाइल में, 9336257345, और उस पर मैसेज भी ड्रॉप कर दें कि सर मेरा ये नाम है, मैं इस कोर्स की तैयारी कर रहा हूं। चाहे आप हमारे यूट्यूब स्टूडेंट होंगे, चाहे हमारे पेड कोर्स के स्टूडेंट होंगे, हमारी टीम आपका नंबर सेव रखेगी और एडमिशन तक आपको हर एक अपडेट हमारे व्हाट्सएप के माध्यम से भी पहुंचती रहेगी। साथ में study capital का टेलीग्राम चैनल है, वहां पर भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं हमसे जुड़ने के लिए, इंस्टाग्राम, ट्विटर, लिंक्डइन, फेसबुक, कहीं पर भी study capital, the study capital ID के साथ जुड़ सकते हैं, मेरी आईडी के साथ विपुल सिंह बीएचयू के साथ जुड़ सकते हैं। तो इस प्रकार की अपडेट्स के साथ हमारे पूरे, अ, इस, अ, मैकेनिज्म के साथ बने रहिए और लगातार अपडेट्स लेते रहिए। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।